करें हलो फ्रेंड वेलिटम टो मां यूट्व चैनल एसके जी समाने गान अगर आप तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैब लक उख चार्य प्रेस्क ने ताकि हमारे जो है वो वीडियो जो है लेट्स वीडियो उसकी देक्स पे रखा था दूसरा मुख्य मंत्री बाल उधार योजना हमने पढ़ ली थी जो स्टेट स्पॉंसर स्कीम थी फिर हमने दूसरा वीडियो अप्लोड किया था ड़लू सीडी की साइट का तो उसमें हमने हिमाची पदेश बाल बाली का सुरक्षा योजना बेटी हैं मो योजना है उसके बाद में पड़ेंगे एक चीजँ क्लियर कर दो तो सबस must learn अब अम्रेला ICDS में क्या है एक तरफ आंगनवाडी की छे सिवाएं आ जाती है ठीक है जैसे आप यहां देख रहे हैं आंगनवाडी सेवा उप्योजना ठीक है और दूसरा हिस्सा क्या आ जाता है बाल सनक्षन सिवाएं आ जाती है चाइल्ड प्रेक्शन स्कीम ठीक है उसके इस्टेट में ऊस लेवल पे भी है ठीक है इसके लावा जो चाइंड लाइन है तो जितनी चीजे हैं यह सारे बाल सनक्षन सिवाएं के अंतरकत हो रही है इसके लावा जो भीस्टेट एडॉप्शन से उसके अंतरगत है और इसके लावा फिर अगर हम हमारे पास जितना भी हम वीडियो में कोशिश करेंगे जे-जे-एक्ट पढ़ें उसके बाद तक रहने जो भी संस्थान एजनसी है वो राष्ट्य पोशन अभियान इसके लावा सबला और बेटी पचाओ बेटी है ठीक है बाकी ने महिलाओं से जूड़ी हो जना है हमने अभी नहीं पढ़नी है देख लेते हम ठीक है तो पहले वाले वीडियो में हमने जो है वो मुख्य मंतरी बाल उधारी हो जना देखी अनात बेसाहर बच्चों के लिए जो चिल्रन होम में रहते हैं जो चिल्रन होम की सर्विसिस जो है यह सब देखी थी अब हम आज जो देखेंगे वो है अम्रेला अम्रेला इसीडियस में जो है चाइल्ड प्रटेक्शन स्कीम सीपीएस ठीक है एक तरह से सब स्कीम है यह उपी होजना है सब स्कीम है यह अम्रेला इसीडियस की ठीक है तो चाइल्ड प्र इसका नाम जो है तब था समेकित बाल सनक्षन योजना जो मैं आपको बार-बार बोलता था Integrated Child Protection Scheme ICPS तो 2012 में यह ICPS के नाम से थी 18-9-2012 को बाद में इसका नाम जो है 30 नमबर 2017 को जो है वो बाल सनक्षन सिवाएं अमरिला ICPS में यह फिर बाल सनक्षन सिवाओं के अंतरकत आने लगी अब इसको बोला जाता है Child Protection Services ठीक है कौन कौन सी Services दी जाती है वो हम नीचे देखेंगे में काम क्या है Child Protection Services का जो भी बच्चे कठीन परिस्तितियों में रहते हैं उन बच्चों के कल्यान का और उनकी परिस्तितियों में जो है वो सुधार लाना ठीक है जो भी उनकी साथ दुर वहवार उपेक्षा या शोशन या बेसाहरा बच्चे है ठीक है उनको जो है जो है वो सहारा देती है ठीक है और कुछ टार्गेट्स है इनकी ठीक है तो बच्चों की जो भी संडक्षन सिवाओं की जो बहतर पहुंच बनाना बहतर गुणवत्ता स्थापित करना ठीक है भारत में बच्चों की स्थिति जो है बाल अदिकारों की उनकी स्थिति जो है और सु ल्यांग करना बाकी कुछ विशिष्ट उदेश्य भी है इसके ठीक है एक तो सेवाओं को जो है संस्थागत इंस्टिटूशनल बनाना संरचना जो है जो भी है से जुड़ी भी उसको सुद्रड करना क्षमता बढ़ाना हरस्तर पे ठीक है डाटापेस और क्यानाधारित जो भी है उसका सर्जन करना बाल संरक्षन को सुद्रीड करना ठीक है और सारवजनिक जाग रुपता बढ़ाना तो यह कुछ उदेश्य है इसके एक्चुली हुआ क्या कि बाल संरक्षन सिवाएं जो अब हम जिसको सीपियस बोलते हैं पहले वह आई सीपियस था तीस नॉमब फ्रवरी 2011 में MOU साइन हुए Memorandum of Understanding ठीक है और उसके बाद जो है फिर यहां पे यह आपके सीपियस जो भी जिसको हम आई सीपियस कहते हैं वह शुरू हुआ तो सबसे पहले तो 28 फ्रवरी 2012 को राज्य बाल सनक्षन संस्था बनाएगी स्टेट चाइल्ड पोटेक्शन जो भी है अधिनियम 2006 के इन्तरगात उसको पंजीकृत किया गया ठीक है जो भी स्टेट चाहल्ड पोटेक्शन इंस्टूट कहलो एया यूनिट कहलो ठीक है और फिर 18 सितंबर 2012 को जो है पहली बार जो है स्टेट चाहल्ड प्रोटेक्शन यूनिट ने जो है वह वो या जो Android उसने काम करना शुरूऊ क्या सी पी य्यु ठीक है उसने काम करना शुरू कर दिया गया और यह साहाइक क्यों क्यों calcul उसने काम करती गई स्टेट प्रोजेक्ट ठीक है फिर है राज्य में बाल सनक्षन सेवां का काम वो शुरू हो गया ठीक है बाल सनक्षन सेवा योजना जो है सीपीएस जिसको हम अभी बोलते हैं चैल प्रोटेक्शन सर्विसिस ठीक है इसके अंतरगत जो है फिर क्या-क्या एस्टेबलीश हुए ठीक है एक तो राज्य बाल सनक्षन संस्था बनी 2012 में ही बन गी थी ठीक है यह तो हो गई हमारी राज्य बाल सनक्षन संस्था ठीक है स्टेट चाइल्ड प्रोटेक्शन इसको यूनिट बोलो या इंस्टेटूट बोलो ठीक है फिर है हमारे पास जैसे सेंटर में कारा होती वैसे हीमाचल में जो राज में तारा बनी फिर शेवथ हौती है स्टेट कि scient एडॉपशन रिसोर्ण सई schauen है स्टेट एडॉपशन को बोलते है और स्टेट संशादन को बोलते है इंजँश सारा निहींट यह टर्म्स तो आपने याद रखनी है ठीक है इसके लबाद जिलाबार सरक्षन संस्था बनी डिस्टिक चैल प्रोटेक्शन यूनिट्स बनी ठीक है इसके लबाद जो है एसी ए बना ये भी नाम आपने याद रखना ठीक है एडॉप्शन दत्त ग्रहन को बोलते हैं एडॉ और स्पेशल ठीक है एडॉप्शन एजन्सी एस एए ठीक है स्पेशल एडॉप्शन एजन्सी तो ये दोनों नाम याद रखने एसी ए ठीक है इसके लबाद सीपीए सापको याद हो गया एसीए का मतलब हो गया एडॉप्शन कॉडिनेशन एजन्सी और विशेश दत्त ग जा समधिया म क का निर्मिल संग्रहन करना है , छिएह इसके लबाद लाद भाल-संद्वर्भोस संग्रहन करना है ठीक है इसके लावा फिर ये state level की सूचना संग्रहन करना है उसको update करना है ठीक है बच्चों की tracking परनाली बनाना वेबसाइट बनाना ठीक है और जहां पर भी है बच्चों पर baseline survey कराना ठीक है और जो भी state के डिस्टिक के जो भी अधिकारी है उनको training देना ठीक है और तक्निक कि क्षमता निर्मान करना center में और state में ठीक है जागरुकता बढ़ाना ठीक है संपूर्ण राज्य में जो है वो जो भी CPSHL protection services है उसका मुल्यांकन करना ठीक है तो फिर मैंने कहा नहीं जैसे सारा राज्य दत्तकरहन संसादन अभिकरन state adoption resource agency ठीक है तो यह जो है यह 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 ठीक है resource agency वैसे ही राज्य में जो है वो सारा की स्थापना हो गई राज्य दत्तकरहन संसादन अभिकरन ठीक है तो यह कारा का क्या काम है एक तो यह जितना भी उनका दत्तकरहन कारिक्राम है na adoption adoption मतलब बच्चे को गोद लेना ठीक है तो उसका जो भी है वो समन्वे करना ठ स्थित्तों में नहीं आए ठीक है saa ठीक है saa इसको बोलते है special adoption agency जहां जहां पर नहीं है ठीक है और वहां वहां पर दत्तकरहन समन्वें अभिकरन ठीक है तो यह फिर क्या है a c a ठीक है adoption coordination अभिकरन यह भी हमने उपर देखे थे saa और a c a नीचे भी आएगा यह तो उनको उनका गठन करवाना ठीक है जहां जहां पर नहीं बने है ठीक है और उनको फिर कारा से मनिता जो है मनिता फिर जो है saa को और ca जो भी है यह special saa और जो यह है आपका a c a इनको जो है यह फिर जो है कारा से जो है वह मनिता दिलवाना ठीक है और जो भी है उनको कानूनी साहिता प्रदान करना जो भी एस विशेश दत्तगरहन अभी करना जो SAA, इनको फिर जो है इनका गठन करना, और कानुनी साहता प्रदान करना, ठीक है? इसके लवा सुनिश्चित करना कि भी, जो भी, बच्चों का जो भी गोद लिए जा रहे हैं बच्चे वो भारत के सुप्रीम कूट के और और भारत सरकार के कानून की आनुसार हो ठीक है और यह कारा जो हैसेंट्रल अभी करान जो है excel, अभी करन जो है c- f raa ठीक है रिसोर्स अगर इसमें लग जाएगा तो कारा बन जाएगा तो जो भी केंदर की जो भी दर्तग्रहन एजंसी है ठीक है उसको वो मेन उसका है कि पूरे देश बर में जो है दर्तग्रहन को बढ़ावा देना ठीक है इसके लब बच्चों की ट्रेकिंग फिर जिलाबाल संक्षन समितियां डिस्टिक चैल प्रोटेक्शन कमिटियां है एसी ए की साहिता से जो है ठीक है तर्तग्रहन करने वाली जो भी संभावित माता पिता है उनका जो है एक आकड़ा बनाना वैबाधारित ठीक है अब आदॉप्चन कॉडिनेशन एजनसी ठीक है असी एक इसक्रावास ऑर एक प्रहक्षन समंभावित के जो हमें समंभावित अधापिता जो रजिस्ट्रेशन है ठीक है डिस्टिक चैल प्रोटेक्शन जो वहाँ पर इसके लावा SAA Special Adoption Agency और ACS ठीक है Adoption Coordination Agency और सारा में जो है वो हो गया है registration के लिए है यह जरूरी ठीक है इसके लावा CARA जो कारा है सेंटर में केंद्र सरकार का उनको जो है यह जो है आंकड़े उपलब्द कराती है स्टेट वाली ठीक है इसके किलाव दत्त ग्रहन प्रनाली का जो है उसकी शमता का निर्मान करना ठीक है अगर कहीं पर भी जो है कोई गलत घटना घट रही है दत्त ग्रहन का यहां बनाई गई है सभी जिलों में ठीक है की जा चुकी है प्रदेश के सभी जिलों में इसके लावा चाइल्ड वेलफेर कमिटी और किशोर नयाय बोड का अगर्थन किया गया अब यह बहुत इंपोर्टेंट है मैं बड़ी देश से बोड रहा हूं यह आपने देखा हम एडोप्शन की बात तो करी रहे हैं 2012 में इंटिग्रेटीर चैल्ल परटेक्शन स्कीम आई 2017 में 30 नवंबर कुसका नाम ठीक है क्या चैल्ल परटेक्शन सीपीएस कर दिया गया चैल्ल परटेक्शन सर्विसीस कर दिया घीक है अब वो काम क्या करती है एक तो आपने यह स्टेट सारा है ना, सारा का गठन हुआ. ठीक है, क्या हुआ, एक तो सारा का गठन हुआ, स, ए, आर, ठीक है, जो बच्चों का गोद लेने का काम करती है. ठीक है, दूसरा, इस के अंदर, district child protection state level पे जो है वो unit बनी adoption की ठीक है फिर district child protection units बनी है हर जिले में DCPU जिसको हम DCPU बोलते हैं तो वो हर जिले में DCPU बनी है और district child protection officer भी जो है वो नुक्त की है तो ये भी जो है ये सब किसके अंतरगत है ये ICPS जो था पहले पहले सब किसके अंतरगत है फिर इसके लावा सभी जिलो में जो है child welfare committee और जे जे बोल बना है ठीक है तो ये सभी जिलो में बाल कल्यान समिती जिसको हम child welfare committee कहते हैं CWC पसाती साथ जे जे बोल किशोर नयाय बोल का भी गठन किया गया है ठीक है तो इन सस्थाओं में बच्च लेने के लिए फिर वो district level तक वो आए दूसरा district child protection units बनी ठीक है तीसरा CWC बाल कल्यान समिती और चौत्था किशोर नयाय बोल्ड है पांचवा child help line है ball tracking system ठीक है तो ये सारा कुछ जो है ये CPS जो हम umbrella ICDS में CPS आ गया ना अब child protection services आ गई तो ये उसके अंतरगत है ठीक है तो CWC का क्या काम है और किशोर नयाय बोल्ड का क्या काम है अब बाल कल्यान समिती जिसको हम child welfare committee कहते है CWC वो उन बच्चों को child welfare committee में पेश किया जाता है जिनको विचारों को देख भाल और सुरक्षा की जरूरत होती है जिनके साथ कुछ बुरा होता है ना बच्चों के जाता है child welfare committee के पास ठीक है वो उनकी सुरक्षा और देख भाल की जो भी जरूरत है उसका ध्यान रखती है तो child welfare committee जो है ये काम करती है और JJ board के पास किन बच्चों को लेके जाते हैं juvenile justice board के पास ये उन बच्चों को पेश किया जाता है जो बच्चे अपरात करते हैं ठीक है दो तरह के बच्चे होगे ना एक पीडित बच्चे शोशित बच्चे उनको CWC में प्रस्तूत किया जाता है child welfare committee में और एक ऐसे बच्चे जो खुद अपरात करते हैं 18 साल से नीचे वाले बच्चे 16 साल 15 साल 14 साल तो ऐसे बच्चों को फिर हम किशोर नयाय बोर्ड में ज इसको बोलते है जेजे बोर्ड जुविनाइल जेस्टिस बोर्ड जुविनाइल अपने आप में ऐसा बच्चा है जुविनाइल एक शब्द है ऐसा बच्चा है जो की अपराद में सनलिप्त होता है तो जो बच्चे अपरात करते हैं उनको जुविनाइल कहा जाता है 18 साल स लड़का अगर कोई घीनियस क्राइम करता है किसी का मर्डर कर देना ठीक है या रेप करके उनका मर्डर कर देना तो उसको फिर बड़ों की तरहां टीट करके सजा भी दी जा सकती है तो जे जे बौर्ड ने कहा था ठीक है तो पता लगया ना दो चीजें हैं डिस्टिक में लिए जो अपराद में सलिप्त है ठीक है पर्देश हमें राज स्तर पे जिलास स्तर पे खंड स्तर परगउं श्तर पे जो है चाले वल्फिर कमिटी हा बनाई गही है ठीक है तो यह जो चाल्ड वेलफेर कमिटी है यह हर डिस्टिक्ट में तो बनाई गई है ठीक है यह चाल्ड वेलफेर कमिटी जो है बाल सनक्षन कमिटी यह इसका गठन किया गया है खनस्तर पे भी और गाउंस्तर पे भी और जिलास्तर पे भी ठीक है और जिले में चाल्ड वेलफे दाल वैंगोय में इस विभरेञ्ट ते और यह सूंसरा चार्वारोरे दाल जाते हैं विभरेञ्ट को भच्छे के पास न हमारोगा पूला जाते हैं इसको बढ़ावा देने के लिए जो शीवर वगएरा भी लगाया जाते हैं इस समय चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम के अंतरगत 46 चाइल्ड केर इंस्ट्ट्ट्टूट है CCI बोलते हैं जिसको पहले हम उसको क्या बोलते थे चिल्डटर्ण होम ऺगए हैं अब क्या कर रहे हैं 46 चाइल्ड केर इंस्ट्टूट काम क करें हैं और यह हमने उपर देखे भिए अब जो हमने योजना देखी थी न मुक्यमंत्री बालू ध़्रियोजना है और उसके अंतरगत जो हमने जो हैं वो कुछ तो सरकारी देखे थे ठीक है और कुछ NGOs जो की सरकारी नहीं थे NGO थे जिनको साहिता जो है वो अनुदान जो है वो सरकार देती है ठीक है तो एक चीज़ और बाल गरहूं का नाम Children Home का नया नाम क्या है अब Child Care Institute 46 है इस समय ठीक है और कुछ इसके इसके लावा जो है दत्तक रहन एजंसियां भी है ठीक है इसके लावा कुछ देखभाल शिशु स्वागत के इंदर भी है कुछ पालन पोशन के देखभाल के भी है ठीक है और इस योजना के अंतरगत विभिन विभाग गयर सरकारी संस्थाइं जो बच्चों के लिए कार कर है उनका भी समन में स्थापित किया जा रहा है जैसे चाइड़ लाइन एंजियो सिक्षा विभाग आती तो चाइड़ लाइन सर्विस जो 1098 है वो भी यही चाइड़ पोटेक्शन स्कीम के अंतरगत ही एस्टैबलीश है ठीक है तो एक तो दत्तक रहन एजंसी सारा क additions नें कि एजंसी आज हो दूसरा हर दिस्टिक में डिस्टिक चाइडल प्रосьम बनी है हर दिस्टिक मीडे। हमें संपरक काथा टम क्तृम स्थ्से करेंगे एक one तो हिमाज़ घवर्दैश-राझ juicy बाल सनक्षन समीथि जो भी कमिडा दिस्टिक क्या राजव अपक्शन सीपीएस ठीक है चैल्ड प्रोटेक्शन सर्विसीज जो की अम्रेला आइसीडियस के एक दो में से एक पार्ट है एक तो आइसीडियस में एक तो आंगनमारी सर्विसीज हो गई छे और एक चैल्ड प्रोटेक्शन सर्विसीज हो गई अब हम बात करते हैं जुएनाइल Act 2015 की किशोर नया अधिनियम 2015 बालकों की देखबाल सनक्षन अधिनियम और ये जो है विधी विरोधी बालकों के लिए संस्थान तो जो जो जुमिनाई जस्टिस Act 2015 है उसमें जो भी बच्चे ठीक है जो की कानून के खिलाफ काम करते हैं ठीक है तो उनको कहाँ पर भीजा जाता है मानलो वो अपराधी पाए जाते है या दोशी पाए जाते है क्योंकि जे जे एक्ट में मैंने बता है जुविनाईल वो बच्चा होता है जो की अपराध करता है ठीक है 18 साल से कमा यूगा तो अगर वो अपराध का दोशी पाए जाता है तो उसको कहाँ उनको कहाँ बेजा जाएगा तो उनको यहाँ बेजा जाता है observation home में ठीक है ठीक है तो यह कहाँ पर है पहले तो उनना में था अब टूटू में भी आ गया ठीक है तो जो भी बच्चे जेजे एक्ट में दोशी पाए जाते है ठीक है उनको कहाँ बेजा जाता है observation home में तो पहला कहाँ है संपेशन ग्रह एवं विशेश ग्रह एवं place of safety समूर कला उनना ठीक है तो observation home भी कहते है इसको special home भी कहते है और place of safety भी कहते है और यह कहाँ पर है उनना के समूर कला में है एक और दूसरा कहाँ पर है observation home कम special home कम place of safety एक है हीरा नगर टुटू के पास शिम्ला में ठीक है तो दो जगाँ पर है यह observation कम special home place of safety एक तो समूर कला उनना में दूसरा हीरा नगर टुटू में इसका में उदेशे क्या है तो जो भी बच्चे कानून का उलंगन करने वाले जो भी किशोर हैं उनको फ्री में रहने खाने सिक्षा स्वास्त और पुनर्वास के लिए जो है और आत्म निर्बर बनने के यहां पर सुविधाय दिया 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 क्योंकि सजा दे नहीं सकते 18 साल से निचे के बच्चों को हां कुछ एक केसी में हम दे सकते हैं तो जो भी 18 साल से कम उमर के बच्चे जब वह इस तरह की गतिविद्यों में पाय जाते हैं तो उनको अबजर्वेशन होम में भेज दिया जाता है स्पेशल होम भी इनको कहा जाता है प्लेस ऑफ सेफटी तो जो भी कानून का उलंगन करते हैं ऐसी किशोरों को जो है वो अब्जर्वेशन होम में भी जैते हैं यहां पर फ्री में उनको रहना खाना सिक्षा पुनर्वास जो है रिव है बिल्टेशन वो दिया खता है अग कै किन को यहां पर प्रवेश दिया जाता है अब्जर्वेशन होम या स्पेशल होम में 18 साल से कमायू के बच्चे जो कानून का उलंगन करते हुए पुलिस द्वारा जो है वो पाए जाते हैं फिर पुलिस जो है वो डिस्टिक लेवल पर जो नाइक मजिस्ट्रेट होता ना प्रथम श्रेने का जो जघ होता है उसकी अधेश्टा में जो है वो जचजु बोड में बाकि मेंबर ही होते हैं लेकिन जो जळ जड़ जो इसका अध्यक्ष होता है वो जच होता है ये जजेऑ का और तो एक फास्ट्रेट है ठीक है और इसका एक तरह से कोट के जैसा ही आदेश प्याप पारित किया जाता है और उनको फिर जब वहां पे एक तरह से दोशी तो नहीं कहेंगे 18 साल से नीचे के बच्चे को तो लेकिन जो भी वह आदेश पारित करते हैं उसके बाद फिर उनको जो है यह संप्रेशन ऑब्जर्वे भी में लिए तक है यह थिकाट ओने जाता है तो वो बन फिचाल के बाद अवह स他 रही ज्चे है चांट के लिए यह वार है जो विद्धी के साथ जो जो मतलब है तो अपरादी तो आपरी तो उनको नहीं वह वो ले त्य आतारि तो कहान-कहां पर है जिला कॉल्लू में अनिए उपमंडल के लावा में ठीक है इसमें भी मुंखना इक मद्धित्र प्रतम कुलू कुलू के देख्षता में यह है कि शोने कुलू में अदेक्स्ता में किशोर नयबोर मंदी में है इसी तरह से काघड़ा में है ठीक है, धरमशाला में, सोलन में है, ठीक है, बिलासपुर में है, सिर्माओर में है, ठीक है, नहान में, और हमीरपुर में है, ठीक है, चंबा में है, शिमला में है, ठीक है, और उन्ना में है, तो ये और लाहलसपिती में है, ठीक है, तो ये सभी डिस्टिक में जो है, वो जे जाते हैं और अगर जेजे बोर्ट में जो मजिस्ट्रेट है ठीक है वो अगर आदेश पारित कर देता है तो फिर कि भई ये लोग उसमें संलिप्त हैं फिर उनको अप्जरविशन में भेज जा जाता है दो जगां अब्जरविशन हों है उन्ना में और हीरा नगर में संस्थान ठीक है दत्ता ग्रहन मैंने बता दिया एडॉप्शन बच्चों को जो है और उससे जुड़ेवे संस्थान कौन है कौन से इंस्टिटूट है या इजन्सिया है तो एक तो है शिशुग्रह तूटी कंडी में कई बार पूछ लेते हैं कि शिशुग्रह कहां पर है अब्जर्वेशन होम हमने वहां देख लिया ठीक है जिसको स्पेशल होम भी का जाता है शिशुग्रह जो है वह तूटी कंडी में छे साल से कम उमर के ऐसे बच्चे जिनके उमर क्यूंकि आपको पता है छे साल के उपर बच्चों को थो हम CCI में बेज देते हैं चलके रें ठीक है और ऐसे बच्चों को जो है वो दत्तगरहन करवाना यानै कि उनको माता पिता गोद ले उनको तो इस तरह के काम जो है यह दत्तगरह संस्थान जो है शिशुगृ से चूटे बच्चे महाँ पे भेचे जाते हैं चिक है जिनको छोड़ दिया उनके माँबाप ने ज जो बिना माबाब के बच्चे हैं निराश्रित बच्चे हैं ठीक है अगर ऐसे मामले में पुलिस द्वारा रिपोर्ट दर्ज करके उन्हें हिमाचल प्रदेश बाल कल्यान परिशद शिमला द्वारा टुटी कंडी शिमला में संचाले शिशु ग्रह में प्रवेश्द दिया प्रवेश्द यहां पे प्रवेश्द दिया जाता है ठीक है तो पुलिस के रिपोर्ट पे हिमाचल प्रदेश बाल कल्यान परिशद जो है तुटी कंडी वाली शिशु ग्रह में फिर वो जो है और यह इसके लिए संपर्किस को करना है महासचीव जो भी है इमाचल प्रद 6 साल से कम आयू के परितक्त निराशित बच्चों के गोद तक रहन करवा कर विकास के समान अवसर प्रदान करना उदेशी है पातरता 0 से अच्छा ये बहुत इंपोर्टन्ट है ये आपने धियान रखना पातरता क्या चार साल तक के बच्चे जो है अगर उनको गोद लेना है तो माबाप के दुन्नों की उमर जो है जोड़ कर 90 साल से कम होनी चीए चार से आठ साल के बच्चों को अगर गोद लेना है तो मा और पिता के दुन्नों की उमर जोड़ कर 100 साल से कम होनी चीए और अगर आट साल से जादा के बच्चों को गोद लेना है तो फिर माता पिता की दोनों की आईू जोड़ कर 110 साल से कम होनी चाहिए ठीक है और साथ ही साथ वो मानसिक और अर्थिक रूप से जो है वो सुद्र रूने चाहिए तो ये गोद लेने के लिए जो है उससे कम होनी चाहिए ठीक है, और साथी साथ उनके मांसिक और आर्थीक स्थिती ठीक होनी चाहिए जो भी इच्छुक दमपती है जो गोध लेना चाहता है बच्चा छी साल से कम, जो भी है ठीक है तो वो कारा में जो है जो ठीक है सेंट्रल जो एडॉप्शन डिसूर्स एजनसी है वहाँ पे जो है ओनलाइन आविदन करता है उसके बाद उसके होम जो किया स्टडी रपोर्ट तियार की जाती है ठीक है फिर जो भी यह नाय अले दार द्वारा जो है वो फिर कानून बीगाम में इसके लिए तो गोदब लेने के लिए महारा एक Premium टोटी कंटी में रही शिम्ला ने थी ठीक है और संचाली था यह हिमाचिपदेश बाल कर लियान परिश्यद द्वारा ठीक है और यह कुछ पात्रताएं है यह आपने ध्यान रखना चार साल तर नबे चार से आट सो और आट साल से ज्यादा 110 वर्ष ठीक है तो यह जो है यह हमारे आइसी पीएस के अंतरगत ही जो है हमने यह सारा देखा है यह सब कुछ किशो न्याए बोर्ड जो भी है यह जो इना जैस्टिस एक्ट ठीक है तो हमारा यह वीडियो हम आगे देख लेते हैं इसको ठीक है यह हमारा वीडियो है रिवीजन बाद में देखेंगे इसको फिर हमारे पास आता है राष्टिय पोशन अभियान ठीक है हम यह नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे क्योंकि यह काफी बड़ा वीडियो बन जाएगा फिर राष्टिय पोशन अभियान है हमारे पा जो है वह ज्यादा बड़ा वीडियो होता है फिर वह पिछला आप सारा भूल जाएंगे ठीक है तो आज हमने जो पढ़ा है यह तो पिछले वीडियो का है आज जो हमने पढ़ा है वह एक बार फिर से रिवाइस कर लेते हैं वह हमने अ्परिल सीट आमरिल इसका पढ़ा है तो आंगनवांडी शिवाय आंगे संवाएं था इस वाले वीडियो में हमने चैलन परठटशन सर्विसिस के बारे में पढ़ा ठीक है बाल सनक्षन से वाएं ठीक है पहले इसका नाम ICPS होता था Integrated Child Protection Scheme जो था वो था अठारा नो दो हज़र बारा को ये आई थी और तीस ग्यारा दो हज़र सतना से का नाम चेंज हो गया ठीक है इसके अंतरगत जो है संस्था पंजी करना दीनेम 2006 अंतरगत ठीक है इसके लवा फिर राज्यबाल संस्था ने 18 सितंबर 2012 को काम करना शुरू कर दिया साथी साथ राज्यब परियोजना साही क्यूनिट जो है इसमें में चीज क्या है मैंने आपको इधर भी बताया एक तो दत्तक ग्रहन कैसे बच्चों को गोद लेने के लिए राज्य दत्तक ग्रहन अभिकरनकारा जो सेंटर में है स्टेट में है सारा स्टेट एडॉप्शन रिसोर्स एजनसी तो यह कब एस्टेबलिश हुई 18 सित नंबर 2012 को ठीक है यह हमने पढ़ा इसमें फिर मैं इसको इसलिए दुबारा दुबारा करवा रहा हूं कि आपके लिए नई चीज है हम ज्यादा तर आंगनवारी सेपाओं पे जुड़े रहते हैं संट्रक्शन वाले काम हम नहीं करते तो इसलिए इसको बार-बार में रि पीएस ठीक है जो हमारा एक अलग से ही अब जो है वो अम्रिला आई सीडियस में है सर्विसीज है तो उसमें एक तो डिस्टिक चैल्ड पोटेक्शन यूनिट्स बनी चैल्ड वेलफर कमिटिया बनी किशोर नया बोर्ड बने ठीक है और साथिसार चाइल्ड नाइन एस्ट से लेवल भी बनी है और नीचे लेवल भी जो है वो और हिमार से पतिश बाल कर लियान परिशयत कैसे करती है तो अच्छा यह आपको बता दिया मैंने ठीक है दो हिस्से हो गए चैल्ड वेलफेर कमिटी उन्हों बच्चों को देखती है जो पिछारे शोशीत पीडित होते हैं सी पीए सी ओजना के अंतरगत चैल्ड प्रोटेक्शन सर्विस्टी जो है ना तो उसमें चैल्ड चैल्ड कर इंस्टिटूट जिनको पहले हम बाल ग्रह करते थे थे चिल्डरन होम ठीक है तो वो अब है चैल्ड कर इंस्टिटूट के नाम से ठीक है तो कई जगां यह ह स्पेशल होम में बेचा जाता है जिसको प्लेस ऑफ सेफटी एक तो उन्ना में है समुलकला में दूसरा ही रानागर में है ठीक है 18 साल से निच्छे के जो भी विधी का उलंगन करते हैं ठीक है हर जिले में यह स्टैबलिश किया गया उसके बारे में बताए गया था ठीक है काफी सारे चार्ड केर इंस्टिटूट देखे थे ठीक है और यह जो है इनको एडमिशन दी जाती है वहाँ पर दत्तक रहन एजनसी है ठीक है जो कि अगर किसीने अपलाई करना है तो कारा डॉट किसीने को उदलेना है तो यहां पर अपलाई कर सकता है पातरता क्या है चा नीची दोनों माता पिता की ठीक है और महासची विमाच्यपधिशबाल कल्यान परशयत से जो है जो है वो उससे संपर कर सकते हैं ठीक है तो हम यह बाकी जो राश्टी पोष्ण भी आना है यह इंपॉर्टन है ठीक है नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे साथी साथ सब सब्सक्राइब करते हैं तो इसको नहीं हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में जो है बाकी बचीवी चीज़े है और जो हमने पिछली तीन वीडियो में जो हमने पढ़ा है उसको भी डिवाइस करते चलेंगे ठीक है तो उससे रिवीजन अच्छी हो जाएगी क्योंकि मैं मैंने पहले बोला कि इन वीडियो से कम से कम 10 और 37 कोशन आने ही आने है तो जो मैं वीडियो से आज यह जो हमारी सीरीज चल रही है 40-50 पेज की जो है यह पूरा का पूरा लगबग हमारा अगर हाँ आप देखें तो लगबग हमारे फोर नंबर के लावा लगबग 40 पेज क जितने भी सीरीज का वीडियो बनेगा साथ आठ जो भी बड़ा टॉपिक आ रहे हैं कई जगां जल्दी भी बन जाएंगे वीडियो तो फिर हमारे जो है इससे 30-40 नंबर का कुशन का मैक्सिम मेरी अपनी जो कैलकुलेशन है वो 20-25 नंबर का आएगा ही आएगा ठीक है मि अपरे ध्यान से देखें इनको बाकि और भी उससे रिलेटर जो वीडियो से हम लेकर आते रहेंगे आपके सामने तरने बाद